सारा देश 14 फरवरी को पुलवामा में हुए फियादिन हमले से जिसमें CRPF के 40 जवान शहीद हो गए, दुखी और विचलित है, जिससे हर कोई गुसे में नजर आ रहा है, और बदले की मांग कर रहा है, चाहे वो किसी धर्म का है, किसी जाती का है, किसी पार्टी का है या किस भी विचारधारा का, सिरसा में भी कई संस्थाओं ने इस हमले का रोश जताया, डॉक्टर सतीश बंसल, प्रधाना एमे के नित्रित्व में हाथों में बैन लेकर मोन धारन कर रोश मार्च निकाला, यह रोश मार्च PWD रेस्थ हाउस से शुरू हुआ और शहीदी समारक प पाकिस्तान को सबक सिखाया जाए जो ऐसे जाहिल लोगों को पनाह देता है और प्रोथसाहन देता है। जितनी निंदा की जाए उतनी कम है भारत को इस हमले का कड़ा जबाब देना चाहिए ताकि भविश्य में पाकिस्तान ऐसी घिनूनी हरकत करने की हिम्मत न कर सके। New News for UK के लिए सिरसा से डॉक्टर गुलाब सिंग के साथ कालावाली से चानन सिंग गुर्जर की रिपोर्ट